इसको अपन Mac address भी कहते हैं, इसको अपन Ethernet address भी कहते हैं, यहाँ पर जो term यूज़ करने वाले हैं, अपन Mac address यूज़ करने वाले हैं, और इसी तरह से जो logical address है, इसको अपन IP address कहते हैं, तो यहाँ पर जो दो term यूज़ करेंगे, physical address के लिए Mac address और logical address के लिए IP address, यह हम करते हैं यह अपन इसमें देखने वाले हैं, तो यह होता है, मैक एड्रेस जो आपको यहां दिख रहा है, यह एक टेबल बनी होई है, यह टेबल किसकी है, यह टेबल इस ब्रीच की है, ब्रीच इस नथिंग बट ए स्विच, इट इस टू लेयर स्विच, और अगर आपको आपने आपको जो दिख रहा है यहां पर आपको यहां पर तो फाल रिस द्रूज लो पे में शकिल तो यहां पे मैं ट्रेस्ट पान चले रहा है अब आप देखे में इन में क्रफ ik तीप इसम ए शक्डेज आर्मड तो लेश इस ऊड आप यहां पर इसके दो इंटरफेस हैं स्विच के एक जो इंटरफेस यह वन कहला रहा है जो मैंने यहां मेंशन किया यह इंटरफेस वन है यह इंटरफेस टू है तो यह किस तरह से काम करता है ब्रिज अब ये समझे आप यति तो यह इसके पास जो यह रहन है यह ब्रौडकसT टिकनोलोजी पर बर्त करता है जो भी अगर रहा इसको पर दो नहें ब्लेकर आरो यह मिलने वाला तो यह इं मिलने वाला विणता है तो मिलता है IF जब यह इसको मिलता है यह यह इसको थो से chickens I एड़ेस होता है अगर यह इडरेस बैडग को यह फ्रेम मिलता है जो कि इसने भेजा क्योंकि तीनों को मिल रहा है अब ब्रीज एपनी टेबल चेक करेगा इसमें यह वाला इड्रेस है या नहीं है तुछ इसका इंटरफेस चेक करेगा तो अभीज विर से उस पैकेट को ब्रॉड कास्ट करेगा जिसको कि यहां भी मिलेगा यहां भी मिलेगा लेकिन इस फ्रेम कि विए हैं स्कोई करने वाला शुर्फ सेश्च कर जाए यहां स्टूलैंट इंप्रेंट बात यह ए फिर्टेटा गाई वेश्य फੇल कर दीनेशन में वर्टेश में आपनी टेवल में कहीन कि यह 112 address किसका है इंटरफेस 2 मिला तो इस ब्रिज ने उसको इंटरफेस 2 पे broadcast कर दिया और यह जो है सभी को मिल गया लेकिन उसको accept इस ने कर दिया ठीक है यह procedure होती है bridge की तो अभी आप address देखेंगे तो यह MAC address है ठीक है यह सभी MAC address है यहां कोई IP address यूज नहीं हुआ है और यह दोनों ही land 1 और land 2 आपस में connected है bridge से connected है यह switch से connected है two layer switch से bridge को अपन two layer switch भी कह सकते है two layer switch because switch is a preferred term जब आप commercial use करेंगे practical use करेंगे तो कोई आपसे bridge नहीं कहेगा switch ही कहेगा तो well student यह मैं आपको बता रहा था कि यह MAC address है ठीक है अब MAC address जो होता है वो कितने bit का होता है MAC address जो है 48 bit का होता है ठीक है 48 bit माने समझें तो यह six byte का address होता है ठीक है six byte का address होता है means आप यह सब hexadecimal address है तो एक hexadecimal digit जो होता है वो four bit में represent होता है obviously hexadecimal है तो 16 होते है 16 होते है इसमें और एक digit जो है four bit से represent होता है तो यह यहां पर जो है यदि four से divide करेंगे तो आपको 12 मिलने वाला है तो यहां पर 12 hexadecimal digits होते है one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve hexadecimal system में अगर 12 डिजिट होते हैं तो यह कैसे काम यह 12 डिजिट है हर hexadecimal digit जो होता है हर hexadecimal number जो होता है वो four bit का होता है कैसे होता है एक जीरो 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 से लेके यह 1111 तक चलते हैं च्था क्पैस्ट घाता है 00 001 तो यह होता है student 0 यह होता है 1 और इसके पहले अगर आप जाएंगे तो यह 110 यह होगा तो इस तरह से इसको अगर आप देखेंगे तो 9 तक काम चल जाता है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 के बाद जब 10 आता है तो इसको A कह देते हैं 11 को B कह देते हैं इस तरह से Finally यह जो number होता है इसको F कहते हैं इसको E कहते हैं इसके पहले D, C, A, B भी आ जाते हैं इस तरह से 6 byte का address है 12 hexadecimal digit होता है इसमें 1 hexadecimal digit 4 bit का होता है So well student यह होता है MAC address यहाँ पे कोई logical address यूज नहीं किया है और यहाँ पे देखिया आप इसकी जो specialty की है कि यहाँ पे दो LAN है जो एक ही premises में है जिनकों की एक switch से 2 layer switch से connect कर दिया है जब तक इस premise से की ज़रूरत नहीं पड़ती है MAC address से ही पूरा communication होता है frame के form में यहाँ frame में source का address होता है यह source address है, यह destination address है यह आपका data है इनी चीजों का ज़रूरत पड़ती है और इससे पूरा काम होता है So well student अभी अपन अगली slide पे जाने वाले है Do you have any question here you may ask Yes सबसे पहले तो यह address आपको मिलता कहां से है यहां से बात शुरू होती है तो यह address आपको यहां से यदि आप इस computer को consider करें इसको करें इसमें अभी clear है तो यह computer Consider करें तो यहां पर एक network interface card लगा रहता है चीच़ा है इस network interface card को अपन Ethernet card भी कहते है Ethernet card कहते है इसको शुक्ति है इसको अपन Ethernet card कहते है इसमें लगा रहता है εδώ computer के CPU में वहां से आप इसको connect करते है RJ45 से ठीक है यहां आपने इसको connect कर दिया तो यह आपका computer का ethernet card यहाँ पे भी RJ45 रहता है जो कि यहाँ समझ दिया तो यह आपने untwisted pair cable से UTP cable से इसको connect कर दिया यह computer आपका connect हो गया इसमें तो जो यह आपने ethernet card लगाया है जो NIC card लगाया है जो hardware है जो vendor specific होता है इसने आप उस card पर यह address mention किया हुआ है ठीक है तो यह जो address mention करता है यह 48 bit का address mention करता है यह कोई भी address होता है जैसे आप पर enrollment number it is address अब यह enrollment number की एक डिजिट होगी तो similarly यहाँ पर भी जो vendor रहते हैं वो 48 bit का address इस पर specify करते हैं जो कि इस address के ethernet card पर यह address specify यह कहां से आ रहा है इस ने लिखा हुआ है इस पर कि हमारे card को इस address से जाना जाए ठीक है अगर आप इस card से जानेंगे इसके address को तो मिनस आप इस card तक महुँच गए इस card तक महुच गए मिनस आप इस machine तक महुच गए तो यह 48 bit का address होता अब बात यह address तो bit में है यह address देखेंगे तो 0101 लिखा रहेगा 48 bit जो आपको समय अभी कोई कि मेरा हम मैं बोलता हूं मेरा house number 9 है आप समय लेते है 9 अगर मैं यह अपना 9 को लिख दूं binary में तो फिर यही बात होती है ठीक है क्योंकि machine you and me can understand this thing अब इन्होंने जो address 48 bit का इसको binary में लिखते ठीक है 48 binary visit जो है बहुत जादा होते हैं इनाफ होते हैं जिनकों की जिनकी कोई significant नहीं होता तो इसलिए यह बाइनरी डिजिट अब क्या यूज करना है hexadecimal डिजिट यूज करना है तो यहां पर 48 डिजिट की बजाए यहां कितने डिजिट होगा है 12 बिजिट होगे वहीं यह फोर बिट का यह होगा है अब आपको 12 डिजिट में काम कर रहा है यह है अग आपको त्न ग माने मेदे क्या है अगर यह लिखा तो तीन है इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब यह होगा यहां समझ आथ di तो मैं बार चोथ सिरिस में जीरो बन प्रमनों तदिए घुक्तप्र सब्सक्राइब करост ऍञेर चीनेल कुछ इस सी पार है जो जसाट थीजमने तुजिए फिर्ट वर्टेर को यह सब्सक्राइब हुगा थे सम्स्राइब्स मुद्ट हूँ तो इस तरह से यह 맛있 एक एक इंट्रेस्टिंग सी तकन्सेप्ट होता है टिकनोलोजी होती कि यह इस तरह से इस कार्टार यह आपको पिल्कूल क्लियर हो गया है घ्लिट कर दिया कि है इसलिए मिल रहा है कि आपके computer में आपने NIC card लगा के रखा है तो उससे उस computer की identity बन रही है ठीक है अब यह इनका कुछ काम नहीं है यह सब एक ही चैनल है इसी सिंगल चैनल लें वानी जो आपको black line दिख रही है यह सब एक चैनल है जो भी यह packet बनाएगा इसने packet को अगर यह अगर यह एक से जादा चैनल होते दो चैनल भी होते तो फिर यह packet किसी को एक चैनल पर मिलता दूसरे पर नहीं मिलता ठीक है यहां जो भी चीज़ रखते हैं वो सब को मिल जाती है तो इसी को पन ब्रॉड कास्ट को यह चीज़ को अपन सब जगे रहे हैं तो सब को मिल रह खि sociaux किया अपनी लिमिटेशन होती है आप इसको कितना बड़ा ले सकते तो यह लिमिटेशन होती है कि है तो यह उतिए से तो आपने तो क्या है आपने बड़ा सा लेन बनाना है तो आपने क्या कि एक लेन ये बना दिया एक लेन ये बना दिया अन्दीनों को कनेक्ट किस से कर दिया ब्रिज से कनेक्ट कर दिया आपने तो यह अब ब्रिज से कनेक्ट करने की भी जो है सीमा होती है तो यह ऐसा नहीं प्रीपीटर भी लगा सकते थे तो वेल स्टूडएंत यह सब फिजिकल इंट्रेस हैं इन से काम होता है अब लेखते हैं इस से यदि आप ब्रिज नहीं लगाते हैं यहां पे तो आप रिपीटर भी लगा सकते थे ठीक है तो repeater कुछ नहीं करता है repeater यहां पे जो signal आपका इस point पे जो signal यह पूरा चला लाए इस point पे signal डिग्रेेट होता है उससे पहले और ने से पहले यहां जी रो मिद्ट पूरी तरह से डिग्रेट हो जाएगा जो यहां से चल रहा है इन इडिंशें से पहले यहाँ पढ forma कॉछ नहीं और उस सीगनल को फिर से और यहाँ पहुंच जाता लेकिन अगर इपीटर लगाते हैं तो इसे कोई सब्सक्राइं पांग चीज़ और बता दूर इंपीटर के पास कोई प Android नहीं उती है इसजी ब्रिच के पास शाONY यहां पर ब्रिज लगाया है अगर मैं यहां पर रिपीटर लगा दूँ कि इस पॉइंट पर जो हो गया था उसको इसने रिजनरेट कर दिया फिर से ओरीजनल शेप में आ गया इसा हो जाएगा और फिर यह पता ही नीचे बोल्टेज़ यह पुछ देक्त कर पाते हैं कि यह यह तुझ पर इस पॉइंट पहूंत पर सिगनल को फिर से बीकर बीटर उवकर देते हैं कि है इस अजयेब चैबल बनाके रग दी तो यहां पर इस इंटरफेस पर रख देता है यहां रख देता है यहां रख दिया मैंने इस सिंगल चैनल तो यह सब को मिल गया एक्सेप्ट कौन कर रहा है जिसका इट्रेस मैच कर गया 141 तो यह चीज है स्टूडेंट अब मैं यहां पर क्लियर कर रहा हूं सब चीजें करता है तो अईसा कुछ होता है सबसे पहले मैं बता देता हूं यह एक्साडेसिमल ऐसे होते हैं यह डिजिट जो है इसको अपन जीरो कहते हैं फिर वन आता है फिर तू आता है इसके पाद आपने पास डिजिट नहीं बचते हैं तो अपन को अल्फाबेट का सपोर्ट लेना पड़ता है तो ए बी सी डी और एस तक जाता है जैसे आप एक्साडेसिमल से समझते हैं कि यह होता है जीरो वान टू ठी यह चीज चलती है इसके पास इसके बाद आपको दो डिजिट लेने पड़ेंगे तो यहीं वज़ए कि आपने कहें जीरो से लेके नाइम तक तो सही चला आपका का काम 10 डिजिट हो गए है आपके पास 16 डिजिट आपने क्या क्राएं रादर देंट टेपी टैन के लेलिए 11 जगे 12 टी जगे यह लेलिया अब यह 16 डिजिट हो गए आपके पास किसको आपन कहते हैं फाली सब्सक्राइब कैशे हो स्वाइनरी यहां इसजो है वन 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 आ जाइग कि यह टोटो दी पावर फ़ोर विसलेंगे जुट टूंट अधीनरी जो में जाएगा देन इते बिली जीरो जीरो फिरो ख्राइब इस चलेगा यह जए तो देखिए इसमें समझने वाली बात यह है है कुछ भी समझने का आपकी क्लास है 60 स्टुडेंट की ठीक है अब 60 स्टुडेंट क्या है तो डिजित ले रहा है तू डिजिट तो यह इनफ है अब यह आप तू डिजिट यदि आप आप और आप डील करते तो ठीक है 1 2 3 63 बोल दिया ठीक है लेकिन अगर मिशीन डील करते है तो उसको 63 चाहिए मंस में 64 चाहिए क्यों 63 कुछ भी नहीं होता है तू के पावर में काम होता है तो 64 मेंस हो गय आपको 6 binary डिजिट की ज़रूवत है तो यह 6 कहां से आया 6 इसलिए आया है आपकी रेक्वाइर्मेंट ही यही थी 63 तक रोल नंबर आ जाए Similarly यह जो एक card बनाती एक company जो भी vendor होंगे इसके Ethernet card बनाने में इन्होंने यह सोचा था कि एक LAN पे 48 तक जो है digit का address आजा है वो enough 48 digit का binary digit का address 48 यह आपके 6 binary digit है यहां पर अगर 48 होते तो 2 to the power 48 और यह बहुत बड़ा number होता है कि आरहन से कोई भी इसको यूज कर सकता है तो कोई भी यह जैसे अगर इसने land 2 बनाया तो इसने कोई Ethernet card ले लिए और इसमें 48 इसको 2 to the power 48 addresses मिल जाएंगे बहुत जादा addresses होते ही तो कहीं यह नहीं होगा कि इसका इससे match करे इसका से match करे देखिए अगर आपका रोल नंबर 16 है तो 16 किसी और का रोल नंबर नहीं हो सकता है यह चीज़ यहां पर कि यह जो कोई भी addresses जो है सेम नहीं होना चाहिए यह है अब यह डिफरेंट इंटरफेस के लगे रहते हैं यहां पर यहां तो वैसे टेबल रखता है और दोनों इंटरफेस को अलब करता है कि यह जो इंटरफेस है यह अगर से little तो अगर वो 2 होता है तो वो उसका उस पैकेट को लेके यहां से लेके यहां रख देदा कुछ भी चेंज नहीं करता फ्रेम में ठीक है फ्रेम यहां से मिलता ही है उसको कि फ्रेम इसको भी मिल रहा है फ्रेम यहां भी मिल रहा है फ्रेम यहां भी मिल रहा है फ्रेम इसको भी इंपर्टेट बात है ब्रिज को एड्रेस नहीं करता में अपको मैंने बता दिया अब यह देखें कि किस तरह से यह एक ब्रेज है फिर से आप समझ लें वहाँ पर दो लेंग को कनेक्ट किया था ब्रिज ने यहां पर तीन लेंग को कर दिया और बहुत ही ब्यूटिफल कंसे स्टूडेंट यह जो है लर्निंग है ब्रिज की ब्रिज जो है आपने यहां फिक्स कर दिया और तीन लेंग को कनेक्ट कर दिया अब ब्रिज की टेवल कहां से बनेगी ब्रिज की टेवल कोई नहीं बनाता ठीक है ब्रिज अपनी टेवल लर्निंग से बनाता यह बहुत ब् यह अगर कोई डेटा भेज देता है ब्रिज के पास तो यह क्या होता है जो ब्रिज को इसने भेजाए तब कम्प्यूटर चैक करता है कि वहीं इसको जाना कहा था एक ठीक है आफ्टर एससे फ्रेमटूडी अब इने किसको फ्रेम करा दी को सेंड किया तो इसमें लिख दिया एका इंटरफेस 1 है यहां पर लिग दिया एका इंटरफेस 1 है और ब्रिज ने उसको बी को भेज दिया तो यह इसने इधर पर भेज दिया डी को आप्टर एसेंट सी फ्रेम टू डी इसके पास यह इसकी टेबल अपडेट होगे सिमिलरली आफटर इसेंट से फ्रेम टू ए तो इजो है यहां पर है अगर इसने कोई फ्रेम सेंट किया किसको एको इसने फ्रेम सेंट किया है इसको फ्रेम सेंट कर रहा है एको तो जब एको सेंट करता है तो ब्रिज को यहां इंटरफेस 3 पर मिलता है तो यह फ्रेम मिलते ही इस तरह से जहां जहां से जो फ्रेम मलते हैं First Inraktion से मिलते हैं से when a second interface से मिलते है prohibition again इंटरफेस है वह सिकेंडमु से इपने एसे हैं जगा यहां से जला रहा है सुप्सक्रारिब से चला रहा है इदर सहं यहां से चला मण कुछा तो इस पॉइंट पे जाकर यह signal Teach होने लगा तो यह कुछ इस तरह का हो घाइफ速 जा सा ओया फिर इस तरह हो अपन इसको बिलकुल अपनी समझ चली जाए कि लोगर और हाइफ वोल्टेज क्या है उससेन पहले अपन इस signal को फिर से अंप यह एफ तरह तो इसको इंटरफेस वन मान लेगा इसको इंटरफेस तू मन लेगा इसको इंटरफेस तो इससे समझा दिया कि ब्रेज और रिपीटर में क्या फरक है और सिर्फ फिजिकल इड्रेस से कैसे कौर्शन पढ़ा है थे यह जो पौर्शन एक प्रिमाइशचे और यह अगर यह यह एक ही प्रिमाइसेज है, ब्रिज से आपने कनेक्ट कर लिए, दो एक इंटरफेस यह बना दिया आपने, इसके दूसरा इंटरफेस यह बना दिया, ठीक है, तो अभी आपने यह अच्छे से पढ़ लिया, सब किस तरह से लैन 1 होता है, अब यह देखिए कि यह एक करना है, पहले तो आपने स्विच से कर दिया, तो लेयर स्विच से कर दिया था, जिसको आप ब्रिज कहते हैं, अब आपको इन दोनों को कनेक्ट करना है, तो यह टू लेयर स्विच से नहीं होगा, ठीके ब्रिज मीन्स क्या है, टू लेयर स्विच है यह, टू लेयर स्वि यह होता है three layer switch इसको आपन three layer switch कहते हैं तो राउटर को राउटर बोल देते हैं समझ जाते हैं लेकिन bridge तो आप two layer switch कहें लेटी कहा है तो यह है अब student इन दोनों land को connect करने के लिए आपने router का use कर लिया है और यह देखिए आप यहां से जो आपका computer है यहां पे पांचों layer होती है और यहां पर आप बैठे रहते हैं इस जगे पर ठीक है तो यह है student इस तरह से user यहां पर रहता है यह हो गया user तो आप क्योंगी आप user है आपके पास सभी layer होती है क्यों होती है क्यों कि आप deal करते है application layer से आप जो भी software यूज करते हैं वो सब application layer software होते है mobile में तो उनका न उसको फिजिकल लेकत हैं यह बाकी थी म्ले कि अबर ब्राऊटर तीन लेयर पर काम करता है तो यह होती सकी network लियर यह होती इसकी data-link लियर यह होती इसकी physical तो आपको आई-पी एड्रेस की जब भी बहार निकलते हैं तो आपको आई-पी एड्रेस की ज़रूवत पड़ेगी क्योंकि यहां पर तीसरी लेयर आगई है आप यहां से चले अपने कंप्यूटर से तो आप तो पांच लेयर को चाहिए आपको यह है जब आप ब्रिज के पास पहुंचे अपने लेयर से आउट हुए और इश के दूसरे लेयर पर गए तो आपको ब्रिज ने हेल्प कर दी कि ठीक है यह इंटरफेस बान एंटरफेस पहुआ है और यह आप इस इंटरफेस को छोड़ते इस पर आगये तो ब्रिज ने आपको यहां पहुंचा दिया तो यह दोई लेयर पर काम हुआ इस ब्रिज ने कोई एड्रेस चेंज नहीं किया मैक अड्रेस जो आपने यहां एड्रेस दिया हुआ फ्रेम मनाते टाइम इस इंटरफेस से उठाके इस इंटरफेस पर रख दिया इस सिंगल चैनल है तो यह यहां रख भी देता है ब्रिज फ्रेम को वह सभी के पास पहुंच जाता है ठीक है अब जब आपने कोई पैकेट मान लिए यह आप बैठें ए और आपने कोई पैकेट यहां बेज दिया इस इस प्रेम इसको इस ने ने रिसीफ किया क्यों कि इसमने किया ता इसने इसलिए रिसीफ कर लिया कि इसको टू इंटरफेस मिल रहा था टेबल में इसकी तो इसने इसको फ्रेम को यहाँ से ज़ने के कारण यह सब को मिल जाता है अभिए इस में एक स्पेडिमेंट करेगा तो रować्र क्या करेगा इसका Dlatego अब यह router क्या करता है अपना च्छाइब हो कि वनट्टू 3 लिया रहे है इसके में को भूल के पांटर नींट रखेंद में लग्मर्म बिnda में अपने और हैं webinar यहां पर तो यहां पर 20 को दिया प्रिशना वद्विश को दिया तो यह फ्रेम किया जब यह पैकेट मिला इसको तो यहां पे था यहां पे था यहां पे था डेटा अब इस ने इस के साथ छेड़ चाड़ करें यहां पर अपना एड्रेस रग दिया A की जगे R और B की जगे तो B ही रहने दिया और यहां पर रख दिया data तो यह जो है address यह frame अब इसने उठा के यहां रख दिया router ने तब यहां रख देगा यह frame तो यह single channel है यह frame सबको मिल जाएगा और यह B को भी मिल जाएगा अब इसको accept करेगा क्यों करेगा क्योंकि यह frame इस channel पर रखा है यहां पर सबको मिलेगा यहां B है यहां पर R है और यहां पर data है अब यह इसको भी मिल रहा है इसको भी मिल रहा है और इसको भी मिल रहा है accept कौन कर रहा है यह B कर रहा है क्यों कर रहा है क्यों यह B का address जो रहा है यहां पर रखा हुआ है यह B ने accept कर लिया तो वैल student यहां पर अपन ने ये समझा कि router और bridge में क्या difference है bridge mac address को change नहीं करता है router लेकिन mac address को change कर देता है और router mainly IP addresses पे काम करता है